तो दोस्तो आज की वीडियो का टॉपिक होने वाला है स्ट्रेश मार्स कैसे आपकी बॉलिटी पर कैसे इसे प्रिवेंट करते हैं क्या स्ट्रेश मार्क्स को बॉलिटी से रिमूफ कर सकते हैं तो वीडियो को दरूर एंट तक देखना जिससे आपको प्रॉपरली सब समझ आ जाए स्ट्रेश मार्स के बारे में अगर आप एक नए वियर हो तो चैनल को स्ट्रेश जरूर कर ल होती है बॉडि में फिर चाहे वह मसल बील्डिंग कीवज़े से होई है चाहे वह फी businessman कि एसा को बीचन हो सकता है जिसकी वाज़े से आप की बॉड स्ट्रेश मार्ग क्टा सोते हैं वो बर्येख होने लगते हैं और इसी वजहें से आपकी स्किन अंदर की जो लेयर होती है वह फटने लगती है स्टार्टिंग में जब आपकी स्किन फटने लगेगी तो वह रेड रेड कलर का होगा फिर कुछ टाइम बाद वह परपल होने लगेगा दैन वाइट और फिर थोड़ा स्किन टोन में भी मैच होने लगता है कि यह बहुत ही कॉमर है दोस्तों इसमें कोईबे पर करने की जरूरत नहीं स seitzer कोड़ी सी स्ट्रेश हो रहे हैं चाहे मोटापे के वाज़ से हो रहे हो जाए वो जिम जाने के वाज़ी से हो रहे है तो I had massive growth in my biceps during muscle building, but I am okay with it, no issue. अब बात आते हैं, क्या हम stretch marks से छुटकारा पा सकते हैं, जो हमारी body पर already present है, या नहीं, तो आपको ये सुनके शायद बुरा लगे, लेकिन आप कभी भी stretch marks remove नहीं कर सकते हैं, अपनी body से, जो आपको already present है, stretch marks are permanent guides, अगर आपको कोई suggest करें, ये oil use करो, ये cream लगा के देख लो, लेकिन आप उनकी बातों पर बिलीग मत करना, आप कोई भी cream लगा के देख लो, oil use करके देख लो, सब waste है, सब पैसे कमाने के तरीके हैं, companies के, आप Google पर सर्च करके देख लो, stretch marks removal products, तो एक लंबी list ये वाला stress marks are permanent, अब बात करते हैं, कुछ preventions की, जिससे आप अपनी body पर in future stress marks आने से रोख सकते हो, अगर आप जिम जाते हो, weight lifting करते हो, उन लोगों क्या ध्यान दखना है, आप जो भी exercise perform करो, जिम में, चाहे वो chest की हो, या किसी भी body की, आप workout start करने से पहले, अच्छे से 15 मिनिट का warm up जरूर करोगे, अच्छे से उस muscle group को stretch करोगे, और उसके बाद जो भी workout routine है आपका, उसका जो पहला set होगा, उसमें आप lightest weight pick करोगे, और उससे 20 से 30 रहता होगे, with proper contraction and stretch, then आप उसके बाद heavy lift करोगे, क्योंकि लोग जिम में जाके बिना warm up के heavy lift करना start कर देते है जिसके कारण ये stretch marks पढ़ जाते हैं, तो ये तो हो गई लोग की बाद जो workout करते हैं, जिम जाते हैं, आप बात करते हैं, जो normal individual है, जिनको stretch marks आ गए हैं, तो आपको ये stretch marks क्यों आए हैं, आपको आए हैं, massive increasing of weight and fat, इसकी वाज़े से आपको stretch marks आ गए हैं, तो आप कोई भी physical activity add कीजिए, जिम जाए हैं, अपना body fat थोड़ा कम कीजिए, आप लोग इसको diet के थूपी prevent कर सकते हो, आपको और सभी को, चाहे वो normal individual हो या आप मेरी तरह gym person हो, आप अपनी diet में omega 3 rich foods जरूर कंजूम करोगे, क्योंकि omega 3 आपकी skin के लिए बहुत अच्छा होता है, और vitamin C rich foods कंजूम करने है, omega 3 rich foods like whole egg, fish, अखरोट, अलसी, इन सब के अंदर omega 3 high amount में present है, vitamin C rich foods like oranges, lemon, mossam bean, आमला, आप चाहे फूट से कंजूम कर लो या omega 3 और vitamin C का supplement add कर सकते हो, omega 3 का supplement यह है, fish oil, और vitamin C का supplement, lim C, यह आप add कर सकते हो, और यह और चीज़, vitamin E की capsule आते हैं, गिरी चलर के, यह skin के लिए बहुत beneficial होते है, avion 400 ना में से, आप इस capsule को फट कर सकते हैं, इसमें oil type होता है, जहां आप सोचते हो कि आपके stress marks आ सकते हैं, वहाँ आप डेली थोड़ा apply कर सकते हैं, और जहां already stress marks present हैं, आज चुके हैं, वहाँ भी apply कर सकते हो, इससे आपके stress marks जो present है body पर बहुत dull हो जाएंगे, तो यह मेरा perfect और genuine suggestion है आप लोगों के लिए, जिससे आप लोगों के, आप अपने stress marks को prevent कर सकते हो, इससे इन future आपके stress marks ना आएं, और जो already आपके stress marks present हैं, उन्हें पुरण dull कर सकते हो, That's it guys, वीडियो अच्छा लगा तो like जरूर करना और share करना जिससे आप सभी को एक genuine answer मिले stress marks के बारे में, मिलता हूँ आप से next वीडियो में, stay fit and healthy guys, much love.